जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि नवरात्रि पूजन की सामग्री क्या है। जैसे कलश स्थापना के लिए किन सामग्री की ज़रूरत होगी, ज्वार बोने के लिए आपको कौन-कौन से सामग्री की ज़रूरत होगी, अखंड ज्योत जलाने के लिए आपको कौन से सामग्री की ज़रूरत होगी, माँ की पूजा के लिए आपको किन-किन सामग्री की ज़रूरत होगी तथा हवन के लिए आपको कौन-कौन से सामग्री की ज़रूरत होगी। ये सारी सामग्री आप पहले से जुटा लेंगे तो आपकी पूजा में विघ्न बाधता नहीं आएगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि कलश स्थापना के लिए आपको किन-किन सामग्री की आवश्यकता है। कलश स्थापना विधि विधान से करने के लिए एक कलश तांबा का, पीतल का, चांदी का या कांसा का, स्टील और प्लास्टिक का कलश स्थापना नहीं करना है। इसके अलावा जटा वाला नारियल, आम के पत्ते, पान के पत्ते, हल्दी, कुमकुम, चंदन, अक्षत, जल, सिक्के, नए लाल कपड़े का टुकड़ा नारियल लपेटने के लिए, पुष्प, कलश से बड़ी मिट्टी की थाली जिसे प्लेट भी बोलते हैं कलश को ढकने के लिए, क्योंकि कलश को खुला नहीं रखना चाहिए, नवधान, नौ अलग अलग तरह के अनाज के बीज होते हैं, इत्यादि की आवश्यकता होगी। अब चलिए जानते हैं अखंड ज्योति की सामग्री। अगर आप नवरात्रि में अखंड ज्योति जलाना चाहते हैं तो पीतल या मिट्टी का दिया साफ कर लें और ले लें। ज्योत के लिए रुई की बत्ती या कलावा का बाती भी बनाया जाता है। रोली या सिंदूर, चावल जरूर रखें। अखंड ज्योत जब भी जलाएं तो चावल जरूर रखें। अखंड ज्योत में डालने के लिए सरसों का तेल, तिल का तेल या घी, आप ये तीनों चीज़ों में से किसी एक चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब चलिए जौ बोने के लिए क्या-क्या सामग्री की ज़रूरत होगी। जवारे बोने के लिए एक मिट्टी का बड़ा पात्र आप लें, जो साफ़ सुथरी मिट्टी लेनी है और जवारे के और जौ के दाने लेने हैं। ध्यान रहे कि जौ के दाने पुष्ट होने चाहिए। अब चलिए जानते हैं माँ दुर्गा की पूजा के लिए पूजन की सामग्री क्या है। तो माँ दुर्गा की तस्वीर, लाल कपड़ा, श्रृंगार का सामग्री, गंगाजल पूजा स्थल को स्वच्छ करने के लिए धूप, एक चौकी, अगरबत्ती, नारियल, अक्षत, पान, सुपारी, देवी दुर्गा की तस्वीर जैसे मैंने बताया, कुमकुम, हल्दी, चंदन, गुलाब जल, कपूर, पवित्र धागा कलावा जिसे बोलते हैं, मिठाइयाँ, फूल, फल, लौंग, इलायची, बतासा, नैवेद्य, प्रसाद रखने के लिए एक थाली की भी ज़रूरत होगी, तो उसका भी इंतजाम आप कर लें। अब चलिए जानते हैं कि हवन के लिए आपको किन-किन सामग्री की ज़रूरत होगी। आपको हवन कुंड की ज़रूरत होगी। इसके अलावा धूप, जौ, गुग्गल, मखाना, काजू, किशमिश, छुहारा, मूंगफली, बेलपत्र, शहद, घी, सुगंध, अक्षत यानी अटूट चावल मिलाकर हवन सामग्री तैयार करनी होगी।
माता की पूजा आरती के बाद हवन के साथ पान, सुपारी, नारियल और कुछ पैसे लेकर पूर्णाहुति दी जाती है। ये बात ध्यान में रखना है आपको। हवन के लिए आपको आम की सूखी लकड़ियाँ भी रखनी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।